हेलो फ्रेंड्स, मैं तारा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज ये bolero jacket लेके आई हूँ, जो हाफ़ बाजू की bolero jacket होती है कॉलर वाली, वो आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। ये मेरी रिक्वेस्टेड वीडियो है। मेरी सब्सक्राइबर को बहुत ज़्यादा इसकी डिमांड थी कि आप बना के बताएँ। तो मैंने देखिए बहुत ही सिंपल तरीके से bolero jacket बनाई है। 300 ग्राम के लगभग इसमें वूल लगी है और XL साइज़ में मैंने इसको बनाया है। बाकी आगे मैंने स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को बताया है कि आप बाकी साइज़ में इसको कैसे बना सकते हैं। तो कॉलर वाली bolero jacket है, तो बनने के बाद कुछ इस तरह से लुक आता है इसका और बहुत ही अच्छी बनी है। बिगनर भी आराम से इसको बना सकते हैं। तो चलिए आगे बनाते हैं और कॉलर इसके साथ मैंने साथ के साथ बनाया हुआ है। आगे चलिए बनाते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं। ये इस bolero jacket को बनाने के लिए मैं जो वूल का इस्तेमाल कर रही हूँ वो मेरी ब्लू बेल की वर्धमान वूल है। जो ब्लू बेल कंपनी की वर्धमान वूल आती है उससे बना रही हूँ और मूंगिया कलर लिया है। बाकी आप किसी भी कलर से बना सकते हैं। नौ नंबर की सिलाई से इसको बनाने जा रही हूँ। तो देखिए सबसे पहले हमने ये जो मैंने बना रखा है यहीं से स्टार्ट करेंगे और थोड़े से फंदों में मैं आप लोगों को ये बताऊंगी बनाना। तो यहाँ मैंने फिफ्टी फाइव फंदे डाल रखे हैं, मतलब पचास और पाँच फंदे ऊपर। तो फिफ्टी फाइव फंदे, पचास, पचपन फंदे, पचपन फंदे मैंने डाले हुए हैं। फिफ्टी फाइव फंदे आपने सिंगल धागे से डालने हैं। तो देखिए आपने कैसे करना है, गोले वाला ये देखिए, तो आपने क्या करना है, धागा सिंगल लेना है। इस तरह से सिंगल धागा ले लेंगे और जितना लंबा छोड़ना है उतना कर लीजिए। बाकी आप इस तरह से ऐसे ऐसे गांठ लगाइए, चाहे आप लूप बना लीजिए, सीधी आप गांठ भी लगा सकते हैं, ऐसे इस तरह से गांठ भी लगा सकते हैं। और बहुत ही सिंपल तरीके से बना रही हूँ। बाकी आप इसमें डिज़ाइन भी डाल सकते हैं। अब देखिए आपने ये हमारा छोड़ा हुआ धागा है और ये गोले वाला है। गोले वाला धागा आप इस तरह से कर लें और इस धागे से आपने फंदे डालने हैं। तो देखिए हमने इस तरह से सिंपल फंदे डालने हैं और थोड़े थोड़े ढीले हाथ से फंदे डालेंगे, ज़्यादा टाइट नहीं डालेंगे। तो इस तरह से हम सिंपल फंदे डालेंगे। ये देखिए इस तरह से फिफ्टी फाइव फंदे डाल के तैयार कर लूँगी मैं। तो देखिए मैंने यहाँ थोड़े से फंदे डाल लिए, आपने फिफ्टी फाइव फंदे डालने हैं, उनको आपने किस तरह से बनाना है। तो देखिए सबसे पहली सिलाई में चाहे आप पहला फंदा उतार लीजिए, इस तरह से उतार लेंगे और, और आगे धागा करके इस तरह से उल्टा उल्टा बनाएंगे। इन सारे फंदों को आपने उल्टा उल्टा बनाना है। तो ये पूरी रो मैं उल्टी उल्टी कर लूँगी।
लास्ट का फंदा आपने सीधा रख लेना है, मैं सीधा ही रखूँगी, ऐसे सीधा रख लिया। अब आपने उल्टी सिलाई भी उल्टी बना लेनी है और हम ऐसे ही चार सिलाइयाँ निकाल लेंगे। ये दूसरी सिलाई है तो दो सिलाइयाँ और हम उल्टी उल्टी दोनों तरफ से निकाल लेंगे। तो देखिए यहाँ पे मेरी चार सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई हैं। अब चार सिलाइयाँ बनाने के बाद अब देखिए हमने दो सिलाइयाँ सीधी, ये सीधी तरफ से सीधा बनाना है और उल्टी तरफ से उल्टा बनाना है। तो ये हमारी टोटल छः सिलाइयाँ हो जाएंगी। तो सीधी तरफ से मैं सीधा बनाऊंगी अब और उल्टी तरफ से उल्टी। तो चार नीचे उल्टी उल्टी हो गई और यहाँ से पांचवी सिलाई हमारी सीधी और छठवीं सिलाई हमारी उल्टी। तो ये छः सिलाइयाँ आपने कंप्लीट कर लेने हैं फिफ्टी फाइव फंदों में। तो मैं बना लेती हूँ। देखिए यहाँ पे पांचवी सिलाई कंप्लीट हो गई। अब छठवीं सिलाई उल्टी बना लेंगे। ये छठवीं सिलाई आपने उल्टी उल्टी बना के कंप्लीट कर लेनी है। तो देखिए इस तरह से हमारी छः सिलाइयाँ कंप्लीट हो जाएंगी। अब आपने क्या करना है, फिर आपने दो सॉरी चार सिलाइयाँ उल्टी निकालनी है इस तरह से। तो आपका ये पैटर्न इस तरह से बन के आ जाएगा। देख लीजिए इस तरह से चार सिलाइयाँ आपकी इसमें ये हैं और दो सिलाइयाँ सीधी और उल्टी है। तो इसकी इसी पैटर्न को आपने इस तरह से बनाते हुए जाना है और लगभग कम से कम आपने इसको कितना बनाना है फिफ्टी फाइव फंदों में, वो मैं आपको मेज़र करके बता देती हूँ। जैसे मैं अपने लिए बनाऊंगी, जैसे मेरी ब्रेस्ट का साइज़ चालीस है तो देखिए मैं इसको थोड़ा सा खींचूंगी यहाँ से, तो ये बीस इंच आ रहा है। थोड़ा सा हमने खींचना है इसको, क्योंकि हमेशा जब भी हम स्वेटर डालते हैं तो हमारी स्वेटर बढ़ती है। तो ये देखिए बीस इंच के करीब ही आ रहा है खींचने के बाद। ये देखिए थोड़ा सा ही खींचना है आपने, ज़्यादा नहीं खींचना। और अगर मैं लाइनें इसमें उल्टी उल्टी आपको गिन के दिखाती हूँ तो मेरी लाइनें यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस सताईस। तो सताईस मेरी यहाँ पे ये टोटल जो उल्टी उल्टी आपको दो दो लाइनें दिखाई दे रही हैं ये बन गई हैं। अब देखिए आपने क्या करना है, आपने यहाँ तक छोड़ देना है इसको। और जो भी साइज़, जैसे मैंने आपको यहाँ पे बीस नाप के दिखाया, अगर आपकी छाती का नाप अठतीस है तो आप उन्नीस करिए, अगर छत्तीस है तो आप यहाँ पे नौ कीजिए। तो इस तरह से आप कर सकते हैं इसको। तो उसके बाद देखिए आपने क्या करना है, थोड़ा सा बता देती हूँ आपको। उसके बाद उसके बाद आपने देखिए, ये साइड आप बना रहे थे ऊपर की तरफ़, लेकिन अब आपने ये जो सीधी साइड है आपकी, यहाँ से आप कोने से देख लीजिए ध्यान से, ये देखिए हम इस तरफ़ को बनाते हुए जा रहे थे ऊपर को, लेकिन अब हमने यहाँ से कोने से फंदे उठाने हैं। यहाँ से उठाते जाएँगे वहाँ तक, और कैसे उठाने हैं वो अलग कलर का मतलब धागा लगा लेंगे हम उसी कलर का, तो इस तरह से कोने से सिलाई डाल के और इसको इस तरह से ऐसे यहाँ से देखिए निकाल लिया और इसको गांठ लगा लेंगे पहले इन दो को। तो देखिए गांठ लगा ली। अब देखिए आपको जितने भी यहाँ पे लूप दिखाई दे रहे हैं, इनमें आपने एक एक करके ऐसे इस तरह से एक एक करके यहाँ पे फंदे उठाने हैं। ये देखिए एक एक करके इस तरह से उठा लेंगे, सिंगल धागे के नहीं, जो लूप दिखाई दे रहा है इस तरह से ऐसे। ये देखिए आसानी से उठाए जाएँगे फंदे ऐसे, ये ऐसे। तो हम यहाँ से फंदे उठा लेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक मैं फंदे उठा लेती हूँ। देखिए मैंने यहाँ पे सारे फंदे उठा लिए हैं। यहाँ से लेके यहाँ तक मेरे पास 82 फंदे उठे हैं, मतलब बयासी फंदे उठे हैं यहाँ से यहाँ तक। तो ये बयासी फंदे अगर आपके पास कम फंदे उठते हैं तो भी कोई बात नहीं, तो ये बयासी फंदे कम हैं। तो मैं क्या करूँगी, जो मेरे फंदे कम रह गए हैं, अब देखिए जो फंदे कम रह गए हैं हम क्या करेंगे, उल्टी सिलाई में हम, ये हमारी दूसरी साइड की सिलाई है, उल्टी सिलाई में मैं क्या करूँगी, इन फंदों को 110 करेंगे। तो 110 करने के लिए हमें यहाँ टोटल 20 और 8 28, तो कम से कम 28 फंदे उठाने पड़ेंगे। तो जैसे हम सिंपल स्वेटर बनाते हैं XL size में, तो हमारे 110 फंदे बहुत होते हैं। अगर हम डिज़ाइन में बनाते हैं तो हम 120, 125 रखते हैं, जब डिज़ाइन थोड़ा टाइट हो तो उसके अकॉर्डिंग हमारे फंदे होते हैं। लेकिन ये मैं बिल्कुल सिंपल बना रही हूँ, तो सिंपल में आपने इसी तरीके से कर लेना है। अगर आप इसमें डिज़ाइन डाल रहे हो, आप डिज़ाइन भी डाल सकते हो इस पल्ले में पूरे में, तो आप यहाँ पे डिज़ाइन के तौर पे आप नीचे जो मैंने 55 रखे हैं, यहाँ पे आप 65 रख लीजिए, 10 फंदे बढ़ा लीजिए, तो आपके यहाँ भी बढ़ जाएंगे, 120 बढ़ जाएंगे। तो इस तरह से आप कर ले कर लें आप। तो मैं सिंपल बना रही हूँ, तो सिंपल के लिए मुझे 110 फंदे मैंने उठाने थे, तो मेरे थोड़े कम है, तो मैं क्या करूँगी, उल्टी सिलाई में इस तरीके से ये फंदे पूरे कर लूँगी, जैसे हम उल्टी वो करते हैं। तो 28 फंदे मेरे टोटल 28 ही उठेंगे, बयासी जी 28 ही उठेंगे। तो मैं क्या करूँगी देख लीजिए, मैं थोड़ा सा उठा के बता देती हूँ आपको। देखिए आपको ये दिखाई दे रहा, तो आपने इसी फंदे को इस तरह से देखिए यहाँ से उठा लेना और एक फंदा ऐसे उठा लिया। बीच बीच में से आप गिन गिन के यहाँ पे आप 110 फंदे कर लीजिए। एक फंदा उठ गया, तो यहाँ से दूसरा, इसी लूप से मैं उठा लीजिए। ये दो, ये तीन, इस तरह से आप दो दो, तीन तीन, चार चार फंदों के बाद एक एक फंदा उठाते जाइए। तो मैं बीच बीच में से ऐसे ही फंदे उठा लेती हूँ। तो देखिए मैं लास्ट तक आ गई हूँ और यहाँ से मैं फंदे उठाती उठाती आ गई हूँ और यहाँ भी लास्ट में मेरा अट्ठाईसवां फंदा उठ गया है। तो टोटल मेरे पास 110 फंदे हो गए और 110 फंदों को मैंने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया। देखिए कर लिया। अब देखिए हमने, जैसे मैंने आपको बताया कि मैंने यहाँ पे डिज़ाइन नहीं डाला हुआ नीचे, तो अगर आप डिज़ाइन डालते हैं तब भी ठीक है, अगर नहीं डालते तब भी यहाँ पे आप डिज़ाइन, जो आपने यहाँ पे डिज़ाइन रखा हुआ है वही आप ऊपर डालिए। मैंने बिल्कुल सिंपल रखा हुआ है, चार सिलाइयाँ उल्टी और दो सीधी। तो मैं यहाँ पे भी वही करूँगी, इन 110 फंदों को मैं अब वही करूँगी जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि चार सिलाइयाँ उल्टी और दो सिलाइयाँ अपनी सीधी और उल्टी। तो छः सिलाइयाँ बना बना के मैं इसको कम से कम इसकी नौ इंच लेंथ करूँगी। तो मैं इसको बना लेती हूँ नौ इंच। पहले मैं चार सिलाइयाँ बनाऊँगी ये और फिर नौ सॉरी, दो सिलाइयाँ सीधी तरफ़ से सीधी और उल्टी तरफ़ से उल्टी करके छः छः सिलाइयों का इसी तरह से जैसे मैंने नीचे पैटर्न किया ये देखिए इस तरह से, यहाँ पे भी मैं वही कर लूँगी। तो मैं बना के आपको दिखाती हूँ, वरना वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। बहुत ही ईजी तरीके से मैं बना रही हूँ। ये मैंने 110 फंदों को, जो 110 फंदे हैं उठाए थे मैंने, उनको मैंने बुन लिया है और इनको मैंने कितना बुना है, जितना आपने मुंडा रखना है उतना बुनना है आपने। जैसे हम यहाँ पे जैकेट बना रहे हैं तो जैकेट से हमें, मैं यहाँ पे देखिए इसको थोड़ा सा खींचूंगी तो ये आठ इंच के करीब है, ये देखिए। तो मैं जैकेट बना रही हूँ तो जैकेट के लिए इतना ही, अगर आप बाजू लगाते हो तो बाजू के लिए, बाजू के लिए आप नौ इंच रख लीजिए। तो बाजू लगानी है अगर आपने नौ इंच के करीब, आपका नौ साढ़े नौ इंच के करीब आ जाएगा। और ये मेरी सीधी तरफ से तीसरी सिलाई है उल्टी उल्टी, क्योंकि चार चार सिलाइयों का हमारा पैटर्न था। अब मैं इसको कंप्लीट कर लूँगी। तो देखिए मैं यहाँ पे लास्ट पे आ गई हूँ। अब देखिए मैं क्या करूँगी, उल्टी साइड आ गई हूँ। उल्टी साइड हमने 25 फंदे बुन लेने हैं। हम 25 फंदे बुन लेंगे पहले। ये मैं मोंडे के लिए कर रही हूँ। तो देखिए मैंने 25 फंदे यहाँ मोंडे के लिए रख लिए हैं। बाकी मैं यहाँ पे जो मेरे बीच में 60 फंदे हैं, 60 फंदे हैं, उनको मैं दो का एक, दो का एक करके ढीले हाथों से, सॉरी टाइट हाथों से घटा लूँगी। बीच में 60 फंदे होंगे, उनको हम इस तरह से दो का एक, दो का एक करके घटा लेंगे। तो टाइट हाथों से घटाना है आपने, क्योंकि साठ फंदे हैं ये। तो मैं इनको घटा लेती हूँ सबको।
तो देखिए बीच के हमने अपने साठ फंदे घटा लिए हैं, पच्चीस फंदे इधर हैं, पच्चीस फंदे इधर हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए इस तरह से ये बन के कंप्लीट हो गया, मतलब ये पिछला पल्ला कह लीजिए। अब देखिए हमने क्या करना है, यहाँ पे हमने ये देखिए यहाँ पे हमने ये फंदे छोड़े हुए हैं, ये देखिए यहाँ पे छोड़े थे ना फंदे। तो अब हम क्या करेंगे, इन फंदों को हमने अब इसको छोड़ देंगे, जो ऊपर वाला है इनको छोड़ देंगे और इन फंदों को अब हमने बनाना है। जो हमारे पचपन फंदे थे, फिफ्टी फाइव फंदे थे, अब इनको हम बनाएंगे। तो बनाएंगे किस तरह से, अब क्या करेंगे, देखिए मैं यहाँ पे पहला फंदा उतार लूँगी और अगले एक दो तीन चार पाँच छः सॉरी सात हो गए, और इनको मैं पूरी लाइन को उल्टा उल्टा बना लूँगी। तो देखिए मैंने पूरी सिलाई कंप्लीट कर ली, लास्ट का फंदा सीधा रख लिया। अब आ जाइए उल्टी तरफ। उल्टी तरफ भी आपने पूरी सिलाई उल्टी डालनी है, लेकिन आपने क्या करना है, यहाँ पे जो आपके लास्ट के सात फंदे हैं उनको आपने नहीं बुनना। अब देखिए मैं यहाँ से पहले पूरा बुन लेती हूँ। तो देखिए मैं लास्ट तक आ गई हूँ और यहाँ पे सात फंदे बुनने से रह गए हैं। हम इनको ऐसे ही यहाँ से पलट लेंगे, इन फंदों को नहीं बुनेंगे। अब देखिए हमने क्या करना है, यहाँ पे धागा ऐसे करके पहला फंदा आप चाहे उतार लीजिए और फिर धागा आगे करके ये सिलाई भी आप पूरी उल्टी कर लेंगे। तो हमने यहाँ पे सात फंदे छोड़ दिए बुनने। अब आपने पूरी सिलाई उल्टी और फिर उल्टी सिलाई में क्या करना है वो मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये भी सिलाई भी उल्टी डलेगी क्योंकि यहाँ चौथी सिलाई है, दो दो सिलाइयाँ ऊपर से दिखाई दे रही है उल्टी उल्टी, चार चार सिलाइयाँ हैं ये। तो तीसरी सिलाई है हमारी, इसको कंप्लीट कर लेती हूँ और उल्टी सिलाई भी यहाँ तक आ जाती हूँ। तो देखिए लास्ट तक आ गए हम उल्टी सिलाई में और यहाँ पे हमने सात फंदे छोड़े थे। तो देखिए अब हम क्या करेंगे, यहाँ से ये देखिए, चाहे आप यहाँ से उठा लीजिए, ये देखिए, चाहे यहाँ से उठा लीजिए, यहाँ से उठाएंगे और इस फंदे को उल्टा बुनेंगे और सॉरी इस फंदे को उठाएंगे यहाँ से और यहाँ पे दो का एक करेंगे क्योंकि अब फिर फंदा बढ़ जाएगा। तो ये फंदा हम इसलिए उठा रहे हैं ताकि यहाँ पे जाली ना पड़े और हमारा पता ना चले कि हमने यहाँ से एक मतलब छोड़ा है फंदों को। तो देखिए इस तरफ से मतलब हम कम लाइनें बुनेंगे। अब क्या करूँगी मैं, देखिए पहला फंदा उतारूंगी और अब मैं अगले छः फंदे उल्टे बुनूंगी, मतलब टोटल ये सात हो जाएंगे। तो सात फंदे बुनूंगी उल्टे उल्टे।
ये देखिए, धागा पीछे करके अब एक सिलाई पूरी सीधी जाएगी और एक सिलाई उल्टी आएगी। जब आपकी सिलाई उल्टी आएगी तब फिर आपने यहाँ पे सात फंदे छोड़ने हैं। तो इसी तरीके से आपने करते जाना। मैं थोड़ा सा बना के आप लोगों को दिखाती हूँ इसमें कि कैसे करना है। ये सीधी सिलाई डलेगी क्योंकि हमारी ये जो पैटर्न है हमारा चार उल्टी सिलाइयों का, एक सीधी और एक उल्टी का है। तो ये सीधी डलेगी और इसके बाद एक उल्टी सिलाई में सात फंदे छोड़ने हैं लास्ट में आके। उसी तरीके से जो मैंने पहले बताया आपको। टोटल हमारी मतलब तीन सिलाइयों के बाद फंदे छूटेंगे यहाँ पे। ऐसे ही हमें करते जाना है, इसको बुनते हुए जाना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे हर तीसरी सिलाई में यहाँ पे शॉर्ट रोज़ की हैं, सात फंदे छोड़ दिए हैं और फिर मैं वापस आ गई हूँ। वापस आने के बाद फिर मैंने उल्टी सिलाई में एक फंदे के साथ उन फंदों को उठा लिया। तो देखिए इस तरह से मेरी मुंडे वाली जो लाइन है वो मेरी शॉर्ट रोज बन गई है, मतलब ये थोड़ी टाइट हो गई है। और मैंने इसको इतना बनाया, देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, जितना मैंने पिछला पल्ला बनाया था जो उठा के फंदे बनाए थे वो मैंने जितना बनाया, जितनी उसकी लेंथ है उसके अकॉर्डिंग ये बनाया था। तो देखिए इसकी गोलाई अपने आप अंदर की तरफ ये मुड़ता जाएगा और ये गोल आ जाएगा। देख लीजिए इस तरह से दिखाई दे रहा है ये। ये देखिए जब तक आपकी लेंथ यहाँ तक नहीं हो जाती तब तक आपने शॉर्ट रोज़ करते जाना है। और इन पचपन फंदों को देखिए एक साइड से हमने बिल्कुल इस तरह सिंपल रखा है और एक साइड से शॉर्ट रोज़ की है। शॉर्ट रो उस तरफ करनी है जिस तरफ आपका मोंडा हो। तो शॉर्ट रो मैंने बताई आपको करना कैसे करनी है। तो देखिए मैंने इतना बना लिया इसको, यहाँ से बनाना स्टार्ट किया था, यहाँ से यहाँ से किया था स्टार्ट, और देखिए इतना मेरा बन गया। और नाप के देखेंगे तो बराबर आ रहा है। अब हमने क्या करना है, ये देखिए जो पिछले पल्ले के हमारे पच्चीस फंदे यहाँ पड़े हैं, हम क्या करेंगे अब इसके साथ यहाँ पे मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ। इसको देखिए इस तरह से उल्टा करेंगे, उल्टा उल्टा सॉरी सीधा सीधा मिला देंगे यहाँ पे। और ये देखिए हमारा मोंडा बन गया एक तरह का। और ये जो पच्चीस फंदे हैं और पीछे के जो पचपन फंदे हैं, इन पचपन फंदों में से पच्चीस फंदे हम आगे के पच्चीस फंदों के साथ घटा देंगे। तो वो कैसे करना है देख लीजिए, ये सीधा है और ये भी अंदर की तरफ से सीधा है, ऐसे मिलाएंगे। और यहाँ पे पिछली सिलाई से अगली सिलाई में फंदा डालेंगे। सबसे पहले दो का एक करेंगे, दो का एक करके फिर हमने उसी तरीके से एक फंदा उतार के अगली सिलाई में लाना और फिर ये लाना, फिर तीन का एक होगा।
फिर इसी तरह से ये सिलाई से उतारेंगे, अगली सिलाई में डालेंगे और फिर ये डालेंगे तो तीन का एक होगा। तो सारे फंदों को हमने जो पच्चीस पच्चीस फंदे हैं मेरे तो उनको हमने इस तरह से घटा लेना है। ये देखिए, घटाना बहुत आसान है, जैसे हम मुंडा घटाते हैं तो ये उसी तरीके से है। ये देखिए, इस तरह से मैं घटा लूँगी। तो देखिए, मैंने सारे ये जो पच्चीस पच्चीस फंदे थे ये घटा लिए और जो मेरे ये पचपन फंदे थे इसमें से मेरे तीस फंदे बच गए हैं। इन तीस फंदों को आप चाहें तो किसी सिलाई में डाल के रख लीजिए। ये देखिए, चाहे आप इसमें डाल के रख लीजिए, इस तरह से किसी में भी सिलाई में आप इसको डाल के रख लें। तो देखिए, मैंने यहाँ पे ये तीस फंदे हैं जो मेरे, तीस फंदों को ऐसे डाल के रख लिया और इनको मैं जब सीधा करूँगी इस तरह से, ये देख लीजिए, तो मेरा ये मोंडा बन के तैयार हो गया एक साइड का। ये देख लीजिए ध्यान से, एक तरफ का मोंडा बन के तैयार हो गया और ये जो मेरे तीस फंदे हैं इनको हम इस तरह से ही छोड़ देंगे। अब देखिए आपने क्या करना है, मैं आपको दिखा देती हूँ एक बार फिर। जो हमने स्टार्टिंग में यहाँ सिंगल धागे से फंदे डाले थे, अब हम क्या करेंगे, इन फंदों को हम खोल लेंगे। तो खोलेंगे क्यों, क्योंकि हमने इनको अब बुनना है इस तरफ का पल्ला। तो हम क्या करेंगे, उस धागे को आसानी से खुल जाएगा वो, क्योंकि हमने सिंगल तरीके से डाला हुआ है। तो आराम से आप उसको एक एक करके फंदों को निकालिए और एक सिलाई में उठा लीजिए। तो वो पचपन फंदे होंगे, फिफ्टी फाइव फंदे आप इस तरीके से उधेड़ उधेड़ के ये देखिए उठा लेंगे। तो मैं इनको उठा लेती हूँ उधेड़ के। तो देखिए मैंने यहाँ पे सारे फंदे उधेड़ के इनको उठा लिए है। जो हमने स्टार्टिंग में सिंगल धागे के फंदे उठा बनाए थे, डाले थे सिलाई में, उन्हीं सिंगल धागे को हमने उधेड़ के और यहाँ पे पचपन फंदे दोबारा कर लिए। और ये लास्ट का फंदा है, देखिए लास्ट के फंदे को भी मैं उधेड़ लूँगी। ये देखिए यहाँ से इसमें गांठ लगाई थी हमने, यहाँ से इसको थोड़ा सा सुलाई डाल के इस तरह से उधेड़ लेंगे। ये देखिए आराम से उधड़ जाता है ये इस तरीके से। अब देखिए हमने सेम उसी तरीके से करना है। यहाँ पे हमारी चार सिलाइयाँ उल्टी दिखाई दे रही हैं हमें। अब हमें क्या करना, हमें इस तरफ फंदे छोड़ते जाना, मतलब स्लीप जो हमारी शॉर्ट रोज़ हैं वो हमें इस तरफ करती जाना है। इस तरफ हमें वैसे ही बुनना है। पहला फंदा उतार लेंगे और अगले जो भी फंदे आपके उनको सीधा सीधा बना लेंगे। लास्ट तक मैं सीधा सीधा इसको बनाती जाऊंगी।
तो मैं इस पूरी रो को सीधा सीधा बना लेती हूँ। तो देखिए लास्ट के जो हमारे सात फंदे यहाँ पे रह गए हैं, वहाँ तक मैंने इसको बुन लिया है। ये फंदे सात हमने छोड़ देने हैं। हम छोड़ते जाएँगे इनको, तभी हमारी जो शॉर्ट रोज़ है वो बनेंगी। तो यहीं से हम बिना बुने इसको ऐसे टर्न कर लेंगे। यहाँ पे मैंने बारीक सिलाई लगाई थी तो मैं इसको उतार के अपनी नौ नंबर की सिलाई लगा लूँगी, क्योंकि मैंने फंदे उठाने के लिए थोड़ी बारीक सिलाई ली थी। और ये देखिए हम नौ नंबर की सिलाई से इसको उठा लेंगे। और यहाँ से देखिए अब अब हम उल्टी तरफ़ से इस फंदे को उतार के अगले जो हमारी पूरी लाइन है वो हम उल्टी उल्टी बनाते जाएँगे। तो सात फंदे हमारे छूट गए हैं यहाँ पे, सात फंदे हमने नहीं बुने हैं तो मैं पूरी सिलाई उल्टी बना लूँगी। तो देखिए अब हमने यहाँ पे अपनी उल्टी रो कंप्लीट कर ली है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से फंदा उठा के ये हम पूरी रो उल्टी उल्टी बनाएँगे, क्योंकि हमारी चार सिलाइयाँ उल्टी हैं और एक सीधी और एक उल्टी का डिज़ाइन है, तो छः सिलाइयाँ इस तरह से हैं। तो हम अभी यही रिपीट करेंगे। तो पूरी रो मैं यहाँ तक ऐसे ही बुनती जाऊँगी उल्टा उल्टा। अब देखिए मैं लास्ट में आ गई हूँ। लास्ट में आके देखिए हमने यहाँ पे सात फंदे छोड़े थे। अब हम क्या करेंगे, इस तरफ सीधी तरफ आए हम, तो यहाँ से एक फंदा उठाएँगे और यहाँ पे दो का एक करेंगे और अगले सात फंदों को ये दो का एक करके अगले छः फंदों को हमने बना लेना है उल्टा उल्टा, क्योंकि ये हम उल्टे उल्टे रखेंगे। ये फंदे हमने उल्टे उल्टे रखने हैं। लास्ट का चाहे आप सीधा रख लें इस तरह से। देखिए अब आपने तीसरी सिलाई में एक फंदा यहाँ से उठा के पूरी रो कंप्लीट की है और अब आपने ये पूरी रो उल्टी बनानी है। तो इसी तरह से आपने करते जाना है। अब उल्टी सिलाई आपकी उल्टी आएगी और सीधी तरफ आपने फिर जो सिलाई आपकी आती है उसमें आपने लास्ट के सात फंदे छोड़ देने हैं और फिर आपने इसी तरीके से उसको बनाते जाना है और अपना ये इस साइड का पल्ला भी आपने कंप्लीट कर लेना है। तो मैं उल्टी उल्टी सिलाई बना लेती हूँ। देखिए उल्टी सिलाई कंप्लीट करके हमने यहाँ पे देखिए, मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ। तो देखिए आपने जिस तरह से ये देखिए यहाँ से आपने इसी तरीके से, अब देखिए सीधी सिलाई आपकी आएगी, यहाँ से आएगी, वही सात फंदे छोड़ने हैं आपने, फिर बैक आना है, फिर सीधी सिलाई में वहाँ से एक फंदा उठा के दो का एक करके सात फंदे बुन लेने हैं, फिर बैक आना है, फिर आपने इस तरफ से जाना है और फिर आपने सात फंदे छोड़ने हैं। तो इसी तरह से करते करते आपका ये पल्ला भी फोल्ड होता जाएगा, जैसे आपका ये पल्ला फोल्ड हुआ है। तो ये मैंने आपको बना के दिखाया थोड़ा सा, ये देखिए इस तरह से, ये देखिए ये भी इसी तरीके से आ जाएगा। तो मैं इसको भी इसी तरीके से बनाती जाऊंगी और इसकी लेंथ कंप्लीट कर लेती हूँ।
तो देखिए मैंने यहाँ पे दूसरा भी बना के कंप्लीट कर लिया, जो हमारी दूसरी साइड थी, और उसको जोड़ लिया। जो पचपन फंदे थे उसमें से पच्चीस फंदे हमने मोंडे से जोड़ लिए और जो हमारे तीस फंदे बचे थे उन तीस फंदों को हमने इतना फालतू बना लिया। वो इसलिए बनाया क्योंकि जो बीचे का, जो बैक साइड का गला है उसके साथ हमें अटैच करना है। तो देखिए आधा हमने इस तरह से ये बना लिया, ये तीस फंदों को ऐसे बनाते गए और तीस फंदे जो हमने उस तरफ छोड़े थे इसको बनाते गए हैं। ध्यान से देख लीजिए, ये देखिए इस तरह से ये जुड़ेंगे दोनों इस तरह से। हम क्या करेंगे इसको, जैसे हम नॉर्मल गलों में करते हैं, we ladies sweater बनाते हैं तो नॉर्मल गलों में करते हैं, हम घटाते हैं। तो हमने क्या करना है यहाँ पे देखिए ये बैक साइड का गला है और इन दोनों पल्लों को हमने तीस तीस फंदों को घटा लेना है। लेकिन इनको घटाना कैसे है, हमने सीधी तरफ से घटाना है। हम क्या करते हैं, जब भी हम घटाते हैं तो हम सीधा सीधा मिलाते हैं फिर हम घटाते हैं। लेकिन हम इसमें क्या करेंगे, इसमें हम उल्टा उल्टा मिलाएंगे और सीधी तरफ से दोनों सीधे इधर से इधर दिखाई दे रहे। अब इसको हम घटा लेंगे। घटाने का तरीका वही है, पिछली सिलाई से अगली सिलाई में फंदा डाल लेंगे और इसको खींच लेंगे। ये देखिए इस तरह से खींच के सबसे पहले दो का एक करेंगे। सबसे पहले हमने दो का एक कर लेना है। ये देखिए दो का एक किया और फिर पिछली सिलाई से अगली सिलाई में डालेंगे, फिर ये डालेंगे, फिर तीन का एक। अब हमारा हर बार तीन का एक, तीन का एक होता जाएगा और हम थोड़ा ढीले हाथों से घटाएंगे इसको, क्योंकि यहाँ से हमारा कॉलर है जो बैक साइड में ये कॉलर हम अटैच कर रहे हैं। तो मान लीजिए ये वाला, तो इस तरह से मैं सारे फंदे एक एक करके ये तीस तीस इस तरह से घटा लूँगी। थोड़ा सा ढीला हाथ रखिए यहाँ पे, टाइट ना कीजिए, ऐसे ऐसे हम थोड़ा ढीला रखेंगे। तो देखिए लास्ट के भी हमने तीन फंदे अपने घटा लेने हैं और जो हमारा ये धागा है ये वाला, इसके अंदर से हम इसको जो हमारा गोले वाला गोला है इसको ऐसे निकाल के और इसको गांठ लगा लेंगे। गांठ लगा लिया और इस धागे को थोड़ा काट लेंगे। अब देखिए जो हमारी ये सिलाई है ये ऊपर आ गई है, ये वाली ऊपर इसलिए की है जब हम कॉलर ऐसे पलटेंगे तो हमारा ये बाहर की तरफ मतलब अंदर की तरफ नहीं दिखाई देगा। तो ये देखिए गला हमारा इस तरह से अटैच कर लेंगे, हम सिलाई कर लेंगे। सिलाई करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ, थोड़ा सा आपको यहाँ बता देती हूँ सिलाई करना भी। सिलाई के लिए बीचों बीच ऐसे टाँक लीजिए, इस तरह से मिला लीजिए इसको, और चाहे आप आधा आधा सिल लें ऐसे साइड में से इस तरह से, ये आपने साइडों से उठा उठा के इस तरह से सिलाई कर लेनी है। बहुत ही इजी है, चाहे आप सीधी तरफ से करें चाहे आप उल्टी तरफ से कर लें। इस तरह से मैं पूरी सिलाई दोनों तरफ से ऐसे इस तरह से। पहले इस तरफ़ की कर लूँगी, ये लूप से दिखाई दे रहे हैं इसको इस तरह से, और इस तरफ़ दिखाई दे रहे हैं इस तरह से, इस तरह से। तो बहुत ही सिंपल है हमारी सिलाई तो। तो मैं इसको कर लेती हूँ। तो देखिए सिलाई के बाद मेरी bolero jacket का लुक कुछ इस तरह से आ रहा है। यहाँ पे मैंने एक बटन होल लगा लिया, बटन होल नहीं बनाया था, ऐसे ही बटन लगा लिया और इस तरह से इसका लुक आ रहा है। बाकी साइज़ के लिए आप आठ आठ फंदे कम कर लीजिए, अगर आपका हाथ टाइट है तो छः फंदे कम कर लीजिए। तो इस तरह से आप bolero jacket को बना सकते हो। और यहाँ पे अगर कुछ लगाना चाहते हो आप, जैसे लटकन से लगाना चाहते हो तो आप लगा सकते हैं। क्रोशिया करना चाहते हो तो क्रोशिया भी कर सकते हैं। और देखिए बन के हमारी bolero jacket तैयार होगी। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए।